हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू अनसेंसर अफसानी दोस्तों मैं आपका दोस निलेश लव स्टोरी इन बॉलिवुड सेग्मेंट में आज आपको ट्रैजेडी क्वीन मीना कुमारी की लव स्टोरी सुनाओंगा मीना कुमारी ने अपनी जिन्दगी में नाम, शोरत, इज़त, पैसा खूब कमाया लेकिन सच्चा प्यार उन्हें नसीब नहीं हुआ अगर आप यूट्यूब की भूल भूले या में भूले भटके से इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल पे सब्सक्राइब का घंटा दबाना ना भूलना आपके एक घंटे से बहुत फर्क पड़ेगा मीना कुमारी के पीता अली बक्ष थेटर आर्टिस्ट थे, हार्मोनियम बल्याते थे तो मा प्रभावती ठाकूर स्टेज आर्टिस्ट थी उनकी मा गुरुदेव रविंदर ना टागोर के खांदान से थी घर में ऐसी गरिबी और तंग हाली थी कि जब दो लड़कियों के बाद मीना पैदा हुई तब उनके पीता अली बक्ष छोटी मीना को एक अनात आश्रम की सीडियों पर छोड़ कर भाग आये थे दो घंटे बाद जब उन्हें अपनी गलती का ऐसास हुआ तो वो मीना को लेने वापस लोड़े बच्पन से ही घर में ऐसी मुफलिसिक का महूल था कि मीना को पढ़ने और खेल कुद की उम्ड़ में सिनेमा में काम करना पड़ा ताकि उनके घर का चुला जल सके अक्सर मीना की मां एक साथ धेल सारी रोटिया बना कर काम पे चली जाती वही बासी रोटिया मीना अगले दो तिन दिनों तक खाती नमक मिर्श के साथ याने पैदाइश के साथ ही मीना का ट्रैजरे के साथ अटुट रिष्टा जूड गया था शायद इसी लिए मीना बड़ी हासानी से अपने कैरेक्टर्स के जरिए वो जजबात वो इमोशन सिनेमा में दिखा पाई शायद ये मीना की बदकिस्मती थी लेकिन वही बॉली वुड की खुश किस्मती सावित हुई और मीना कुमारी को लेड़ी गुरुदत याने ट्रेजीडी क्वीन के नाम से पुकारा जाने लगा अजीव इत्तफाक है कि गुरुदत साब महज 49 की उम्रे में गुजरे थे तो मीना कुमारी 38 की उम्रे में मीना कुमारी इस कदर खुब्सूरत थी कि कई एक्टर्स उनके प्यार में दिवाने थे सूपरस्टार राजकुमार तो मीना कुमारी को इस कदर चाहते थे कि उन्होंने मीना के अलावा कभी भी किसी और हिरोईन को हिरोईनी नहीं माना और जब मीना के साथ उनका सीन होता था तो राजकुमार अपने डायलोग्स भूलकर एक टक बस उन्हें देखा करते थे जब मीना आठ साल की थी तब डायरेक्टर कमाल अमरोही उन्हें उनकी एक फिल्म में बतोर चाइड आर्टिस लेना चाते थे लेकिन वैसा हो नहीं पाया कमाल अमरोही अपने दौर के सबसे महेंगे डायरेक्टर थे फिल्म महल के लिए उन्होंने उस वक्त एक लाक रुपे लिये थे जब मीना सोला साल की थी तब उसकी पहली मुलाकात कमाल अमरोही से फिल्म तलाश के सेट पर हुई अशुक कुमर उस फिल्म के हिरो थे तो उन्होंने ही कमाल को मीना से मिलवाया दरशल कमाल एक बिग बजट फिल्म बनाने जा रहे थे अनारकली और उसके लिए वो मीना को बतोर हिरोईन लेना चाहते थे लेकिन फिल्म के प्रोडूसर मनसुख भाई ने मीना को मेन लिड रोल में लेने का आइडिया सीरे से खारिश कर दिया तब कमाल इस बात पर अड़ गए कि अगर मीना अनारकली का रोल नहीं करेगी तो वो ये फिल्म ही नहीं बनाएंगे फिर क्या मनसुख भाई ने भी कहा ठीक है कमाल अगर तुम्हारी जित है कि मीना को ये हिरोईन लेना है तो ले लो लेकिन मैं मीना को तीन हजार रुपे से ज़ादा एक पैसा नहीं दूँगा उस वक्त मीना की आकरी फिल्म के लिए डायरेक्टर होमी वाडिया ने उन्हें दस हजार रुपे दिये थे तो अली बख्ष ने तीन हजार रुपे में काम करने से साफ मना कर दिया फिर कमाल ने बीच बचाओ करके मीना को 15,000 रुपे में अनारकली के लिए साइन किया इस काम्याभी का जश्नमना ने मीना अपनी बहन और पिता के साथ महा बलेश्वर गई थी और वाफसी में लोटते वक्त उनकी कार का एक्सिडन्ट हुआ और उनको पूने के ससून हॉस्पिटल में एडमिट किया गया उस वक्त कमाल अनारकली के शूटिंग लोकेशन देखने दिल्ली आगरा के दोरे पे थे जब उन्हें अकबार के जरिये मीना के एक्सिडन्ट की खबर लगी तो वो दिल्ली से मीना को मिलने पूने पोचे तकरीबन चार महें ने मीना का इलाज चला इस दोरान कमाल ने मीना का खूब खैल रखा, खूब साथ दिया जब वो उनके आसपास नहीं होते तो मीना को चिट्टी लिखते खास बात ये है कि हर चिट्टी देने के लिए कमाल अपनी कार में अकेले मुंबई से पूने का सफर तै करते है कमाल अच्छे राइटर थे तो मीना भी अच्छी शायर थी मीना भी उनकी चिट्टी का जवाब चिट्टी से ही देती थी मीना को कमाल प्यार से मंजु के नाम से तो मीना कमाल को चंदन के नाम से पुकार दी दोनों की इस लव स्टोरी का जिक्र फेमस जर्नलिस्ट विनोध मेता ने मीना कुमारी की बायोग्राफी मीना कुमारी अ क्लासिक बायोग्राफी में किया है कुछ मेनों बाद अनारकली की शूटिंग तो शूरू ही लेकिन कुछ रिल्स की शूटिंग के बाद फिल्म अचानक बन पड़ गए वज़ा थी प्रोडूसर मनसुग भाई को शेयर मार्केट में भारी घाटा हो गया था इस दोरान 1951 में मीना की बैजू बावरा और फुटपात रिलीज हुई और मीना बड़ी स्टार बन गी मीना अच्छे से जानती थी कि कमाल उनसे 15 साल बड़े थे उपर से शादी शुदा और तीन बच्चों के बाप लेकिन मीना ने हर एक बात को दर किनार करके कमाल से गुप चुप तरीके से निखा पड़ो है एक्सिडन के बाद हर शाम मीना अपनी बहन मदू के साथ फिजियो थेरपिक लिए एक क्लिनिक जाया करती थी अली बक्ष खुद उन दोनों को वहाँ दो घंटे के लिए छोड़ जाते एक दिन अली बक्ष ने अपनी कार में मीना और मदू को क्लिनिक छोड़ा और जैसे ही वो वहाँ से चल दिये वैसे कमाल और उनके सेकरेटरी बाकर अली वहाँ आये मीना और उसकी बहन को उन्होंने अपनी कार में बिढ़ाया और अपने साथ ले गए कमाल ने मीना से निगाँ पड़वाया और दो घंटे के भीतर ही मीना वापस उसी क्लिनिक लोटी मीना के पिता को इस खूफ या निगाँ की कानो कान खबर नहीं हुई मीना जानती थी कि उसके पर उसके परिवार की जिम्मेदारी है लेकिन शादी की खबर कब तक छिपाया रखे अब वो अकेली नहीं थी उसके साथ कमाल की भी जिन्दगी जुड़ी थी इसलिए मीना ने फैसला किया कि जब उसके पास दो लाक रुपे जमा हो जाएंगे तब वो उसे अपने पिता को दे देगी और अपनी शादी का खुलासा करेगी कमाल भी इस बात पर राजी हुए लेकिन जल्द ही अली बख्ष को इस निकाह का पता चला तो वो काफी भड़के अपनी बेटी से बादशित बंद कर दी उन्हें मालूम था कि अब उनकी नोट छापने की मशीन उनकी नहीं रही तो टकरा होना तो लाजमी था मीना अब भी अपने घर में रह रही थी अली बख्ष ने मीना को डिरेक्टर महभूब खान की दिलिप कुमार स्टारर फिल्म अमर करने के लिए मजबूर किया जबकि मीना खुद उस वक्त कमाल की एक फिल्म करना जाती थी जब मीना ने अली बक्ष की बात नहीं मानी तब अली बक्ष ने मीना के लिए अपने घर के दर्वाजे हमेशा के लिए बंद कर दिये वही घर जो मीना ने अपने परिवार के लिए खरीदा था मीना फिर कमाल के साथ रहने गई कुछ सालों बाद पाली हिल में अपने और कमाल के लिए उन्होंने बंगला भी खरीदा कभी कबार कमाल की पहली बीवी और तीन बच्चे कमाल और मीना से मिलने वहां आते थी मीना सभी से बड़े प्यार, अदब और अपने पन से मिलती लगातार हीट पे हीट फिल्मे देकर एक तरफ मीना शौरत की बुलंदियों पे थी तो दूसरी और कमाल का करियर सही नहीं चल रहा था यही से कमाल और मीना के बीच फासले बढ़ने शुरूर हो गए वो चाते थे कि मीना फिल्मे छोड़ दे लेकिन मीना ने साफ बना किया और कहा कि तुम अच्छे से जानते हो मैं इस वग्ष किस मकाम पे हूँ और कितना कमा रही हूँ चार साल की उम्र में नह चाते हुए भी जिस मीना ने कैमेरे को फेस किया था आज वही मीना उसी कैमेरे के इश्क में गिरफ थी वो किसी भी कीबत पे फिल्म में छोड़ना नहीं चाहती थी शायद जो तवज्जो, अपना पन प्यार मीना को उसके अपनों से मिलना चाहिए था वो मीना को सिर्फ और सिर्फ कैमेरे ने दिया था फिर कमाल ने मीना के सामने फिल्मों में काम करने के एवर्स में शर्ते रखी शादी में इश्क की जगा अब शर्तों ने ली थी मीना ने जब कमाल से शादी की तो उन्हें लगा था कि शादी के बाद उन्हें वो आजादी मिलेगी क्योंकि पिता के घर उने कभी नसीब नहीं हुई थी क्योंकि कमाल भी फिल्म इंडस्ट्री से तालूग रखते थे खुद एक क्रियेटिव एक जज़बाती इंसान थे तो वो उनको बेतर तरीके से समझ सकते थे लेकिन लेकिन हुआ उल्टा कमाल ने मीना पे काफी पाबंदिया लगा रखी थी जैसे कि शाम साड़े छे से पहले घर वापस लोटना किसी भी आदमी को अपने मेक अप रूम में आने की इजाज़त ना देना शूटिंग के दौरान हमेशा सिर्फ अपनी ही कार में सफर करना यहां तक कि कमाल हमरोई के सेक्रेटरी बाकर अली हमेशा एक जासुस की तरह मीना पे कड़ी नजर रखा करते थी मीना को यह सब घटक रहा था और ऐसे में वो घटना घटी कि मीना ने कमाल से अलग होने का फैसला ले लिया 1964 में फिल्म पिंचरे के पंची के मुहरत के वागत मीना कुमारी का मेकप चल गा था और ऐसे में गुलजार साब उनसे मिलने उनके मेकप रूब में आ गए कमाल के सेक्रेटरी बाकर अली को जब इस बात का पता लगा कि मीना ने कमाल की एहम शर्थ को तोड़ा है तब वो मीना को भला बुरा कहने लगे और बात इतनी बड़ी कि बाकर अली ने मीना को एक थपड जड़ दिया हर बात की एक हद होती है उस दिन वो हद पार हो गई थी मीना ने बाकर अली से कहा कमाल साब से कहना कि में रात घर नहीं आऊंगी उसके बाद मीना उनकी बहन मधू जिसने एक्टर महमुद से शादी की ती उसके घर रहने चली गी कभी भी कमाल के घर वापस न लौटने के इरादे से कमाल को जब इस घटना के बारे में पता चला तो वो मीना को ढूंडते ढूंडते महमुत के घर जहाँ पोचे मीना ने कमरे का दरवाजा नहीं कुला कमाल ने माफ़े मांगी और कहा कि वो बाकर अलिक को काम से हटा देंगे लेकिन वो उनके साथ वापस लोड़ जाए लेकिन मीना अपनी बात पे कायम रही आकरकार कमाल ने कहा मीना अगर आज तुम मेरे साथ नहीं आई और ये बात कल अगवार में चपी तो याद रखना मैं तुमें कभी भी लेने नहीं आऊंगा मीना तब भी अपने फैसले पे कायम थी और दोनों अलग होगे वैसे कहा तो ये भी जाता रहा कि एक दिन कमाल ने गुसे में मीना को तीन बार तलाक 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 कहे कर उनका रिष्टा खत्म किया और जब उनको अपनी गलती का ऐसास हुआ तब उन्होंने वापस मीना से निकाह करना चाहा लेकिन मजब के ठेकेदारों ने उन्हें ऐसा करने से पहले हलाला की शर्त रखी हलाला यानि इसलाम में अगर शोहर अपनी तलाक दी गई बीवी से वापस निकाह पढ़वाना चाहता है तो आउरत को पहले किसी और मर्द से शादी करके उसके साथ हम बिस्तर होने के बाद उससे बाकाइदा तलाक लेना पड़ता है बिना हलाला के दुबारा अपने पहले शोहर से निकाह जायज नहीं होता तो कमाल के कहने पे उनके दोस्त अमानुल्ला खान जो जीनत अमान के पिता थे उन्हें कमाल ने हलाला के लिए राजी किया फिर कमाल ने दुबारा मीना को अपनी बीवी के रूप में हसल किया वैसे मैं आपको बता दू कि ऐसे किसी भी वाकिय का जिक्र विनोद मेता की मीना कुमारी पे लिखी बायोग्राफिय में नहीं है ये किताब मिना कुमारी पे लिखी सबसे authentic किताब मानी जाती है वैसे कमाल अम्रोह शिया थे और शिया मुस्लिम्स में हलाला जैसा कोई रिवाज नहीं होता यानि मिना कुमारी के हलाला की बात सरासर अफवा है एक सफेज जूट है अब मिना अंदर से तूट गई थी और बेहत तनहा भी थी और ऐसे में एक दिन उनके जिन्दगी में धर्मेंदर की इंट्री हुई हाला कि धर्मेंदर भी पहले से शादी शुदा थे लेकिन दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे उस जमाने के लोग तो ये भी कहते है कि धर्मेंदर ने अपना फिल्मी करियर सेट करने के लिए मीना से नजदी किया बढ़ाई थी क्योंकि उस वक्त मीना गुमारी बहुत बड़ी स्टार थी तो धर्मेंदर एक स्ट्रगलर हुई धिरे धिरे धर्मेद्र ने भी फिल्म इंडिस्ट्री में अपना एक मकाम हासिल किया और वो मीना से दूर होने लगे कहते हैं कि उनका अफेर 6 महेनों तक चला था तनहा मीना अब डिप्रेशन का शिकार हो चुकी थी रात रात पर उसे नीद नहीं आती इसी से निजात पाने के लिए उनके डॉक्टर शाहा ने थोड़ी ब्रैंडी पिने की सला दी लेकिन लेकिन वो सला धिरे धिरे एडिक्शन एक लट बन गई ऐसी लट जिसने मरते दम तक मीना का साथ निभाया मीना को सबसे ज़ाद अगर किसी रोल के लिए याद किया जाता है तो वो है साहब बीवी और गुलाम की चोटी बहू एक संसकारी चोटी बहू जो अपने पती को पाने के लिए शराब तक को गले लगा दी है मीना ने अपने नीजी जिन्दगी में तब तक शराब को चुआ तक नहीं था जब गुरुदत साहब ने साहब बीवी और गुलाम के लिए मीना को पूछा था तब कमाल नहीं चाहते थे कि मीना वो फिल्म करे लेकिन मीना ने फिर भी वो फिल्म की थी 1968 में लंडन और स्विजर लैंड के हॉस्पिटल में मीना का एलाज रो और डॉक्टर्स ने उन्हें लिवर सिरोसिस की बीमारी का डाइगनोसिस किया और इंडिया लूट के सक्त आराम की हिदायत भी दी थी लेकिन मीना कुमारी ने डॉक्टर्स की सला को दर किनार करते हुए फिल्मों में वापसी कर दी कहते हैं कि शराब की ये लद बाद-बाद में इतनी बड़ी कि मीना अक्सर पर्स में और घर के बातरूम में शराब की एक बॉटल छुपा कर रखती थी मीना की सहत दिन बदिन बिगड़ते जा रही थी फिर एक वक्त वो भी आया कि डॉक्टर शाह ने उन्हें चेताओं ने दी कि आपकी अगली ड्रिंग आपकी आखरी ड्रिंग भी साबित हो सकती उसके बाद कुछ अरसे तक मीना ने शराब को अपने से दूर रखा के सारे पुल गिराने के बाद भी एक पुल दोनों के बीच बचा था वो पुल था पाकीजा पाकीजा फिल्म अधर में लटक गई थी कुछ अरसे बाद कमाल ने मीना को चिट्टी लिखी और कहा कि अगर पाकीजा फिल्म पूरी करने के लिए मेरा तुमें तलाक देना जरूरी है तो हम दोनों के बीच बची इस गिरा को भी में हमेशा के लिए खोलने के लिए तैयार हूँ इसके बाद अगर तुम ये फिल्म करो न करो इसका फैसला में तुम पर खोड़ता हूँ लेकिन मेरी तुम से एक ही दरख्वास्त है कि इस फिल्म से काफी लोगों की जिंदगी आज जुड़ी है काफी लोगों की दुआया है कि ये फिल्म पुरी हो और मैं खुद मानता हूँ कि पाकिजा को तुमारी जरुवत है पाकिजा की डुपती नईया को बस तुम किनारे लगा सकती हो दरसल 16 जुलाई 1956 को पाकिजा का मूर्थ शॉट हुआ 1960 में कमाल ने स्क्रिप्ट पूरी की और अगले चार साल में फिल्म की कुछ शूटिंग भी पूरी हुई तब इस फिल्म के हिरो थे अशुक कुमार और ये फिल्म ब्लाक एन वाइट में बंद रही थी तकरीबन 40 लाख रुपे खर्ष भी हुए थे लेकिन जब 1964 में कमाल से मीना का रिष्टा तूटा तो पाकिज़ा की शूटिंग भी रुख गई 1968 में कमाल और मीना के वेल विशस सुनिल्दज साब, नर्गिस जी, खयाम साब और उनकी वीवी जगजित कौर ने मीना को पाकिज़ा करने के लिए जैसे तैसे मना लिया और दोबारा पाकिज़ा शुरू हुई लेकिन लेकिन इस वक्त तक अशुक कुमार साब की उम्र हो चुकी थी तो उनकी जग़ा राश कुमार को बतोर हीरो लेकर दोबारा से फिल्म शुरू की गई मीना ने इस फिल्म को कलर सिनेमा स्कोप में बनाने के लिए कहा और कमाल मान भी गए पाकिजा बनने में पूरे 14 साल लग गए और फिल्म लगबग डेड़ करोड में बनी थी पाकिजा पूरी होने के बाद मीना की तबियत फिर बिग दी चार फरवरी 1972 को पाकिजा रिलीज हुई और फिल्म लेटिक्स ने इसे सूपर फ्लॉप करार दिया मीना की आडियंस ने भी पाकिजा से मूँ मोड लिया था मीना के आखरी दिनों में उनके पास पैसे नहीं थे जब डॉक्टर शान ने मीना को फॉरान हॉस्पिटल में भरती होने के लिए कहा तो मीना ने उनको जान बुछ कर एक दिन के लिए टाल दिया और अपनी बहन खुर्षिद से पूछा अब हमारे पास कितने पैसे बचे खुर्षिद ने जवाब दिया सो रुपए मीना ने मायू सुकर का सो रुपए में क्या खाक इलाज होगा जिस मीना ने तमाम उम्रल लाको रुपए चंदे में दान दिये अपने 25-30 मतलबी रिच्टेदारों का खर्चा उठाया जब पाकिजा का बजेट बढ़ते जा रहा था तब कमाल को कोई financial दिक्कत ना हो इसलिए पाकिजा के लिए मीना ने सिर्फ एक रुपए लिया था उसी मीना के पास आखरी दिनों में खुद के इलाज के लिए महज सो रुपए बचे थे और हॉस्पिटल के रूम का किराया था 65 रुपए रोज उन दिनों मीना ने दुश्मन फिल्म की थी जिसका पूरा पैसा आना तब ही बाकी था बहन खुर्षित के जरिये मीना ने दुश्मन के प्रोडूसर प्रेम जी से पैसे मंगवाए प्रेम जी ने भी बिना किसी सवाल के फौरण मीना को 10,000 रुपए भीजवाय था लेकिन मीना का अब जिन्दजी से ही मन उड़ गया था मीना ने अपनी बहन से कहा खुर्षित घर की चाविया रख लो अब मैं लॉट के वापस नहीं आ हूँगी सेंट एलिजाबेट नर्सिंग होम में मीना का इलाज चला डॉक्टर्स ने मीना के शरीर से तकरीबन तीन बाल्डी भरकर फ्लूइड निकाला लेकिन मीना को तब भी कोई रहात नहीं मिली कमाल अमरो ही भी पैसों से भरा ब्रीफ केस लेकर हॉस्पिटल पहुचे थे मीना ने कमाल से कहा मैंने दुनिया देख ली मैं अब घीना नहीं चाहती मेरे लिए यही बहुत है कि मैं तुमारी बाहों में आखरी सास लू 31 मार्च 1972 को दो दिन कोमा में रहने के बाद मीना ने दुनिया को अलविदा का कमाल की बेटी रुकसार ने कहा कि छोटी मा याने मीना के जाने के बाद कमाल ने मीना के सर पे दुपट्टा ठीक वैसे ही ओड़ाया था जैसे उन्होंने उसे पाकिजा में सचाया था और अपनी मंजू से कहा खुदा हाफिज अब इसे मीना की किस्मत कहेंगे या बदकिस्मती मीना के जाने के बाद पाकिजा बॉक्स आफिस पे सूपर हिट क्लासिक फिल्म साबित हुई मुंबई के रहमताबाद कबरस्तान में मीना को दफनाया गया और मीना के जाने के 21 साल बाद 1993 में कमाल साब को भी यही मीना के पास दफनाया गया झाल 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 झाल